सभी को नमस्कार, नेपाल वासियों को भी सादर नमस्कार भारत की ओर से। मैं वैद्य Prashant Tiwari आज इस विषय पे बात करना चाहता हूं। जैसे कि हम जान रहे हैं कि पूरे विश्व में कोरोना नामक महामारी पूरे बहुत बुरे तरीके से फैल रही है। सभी लोगों ने अन्य अन्य कारण बताए, लेकिन सामा, सामान्य रूप से Ayurveda में हमें क्या समझना चाहिए और Ayurveda की किन अवस्थाओं को भी ध्यान रखना चाहिए, ये बातें तो अलग हैं, लेकिन साथ ही साथ ये ध्यान रखें कि Ayurveda में Prajnaparadha नामक एक अवस्था बताई गई है। Prajnaparadha के रेफरेंसेस बहुत जगहों पर आते हैं, उनको हम बड़े ईजिली और कैजुअल वे में लेते हैं, लेकिन चिकित्सा के दृष्टिकोण से in the clinical practice how they are useful, इसके बारे में हम ज़रूर देखें। क्लिनिकली जब हम Prajnaparadha को देखते हैं तो बड़ा सिंपल लॉजिक नहीं लगता और हम उसे डायरेक्टली समझ नहीं पाते कि Prajnaparadha की कौन सी अवस्थाओं को हमें देखना चाहिए और वो किस तरीके से एक हेतु बनता है। तो इन बातों को आसान करेंगे। चलिए आज से चर्चा शुरू करते हैं। Prajnaparadha के जब हम इंट्रोडक्शन या आसान रूप से देखते हैं तो ग्रंथ में बहुत सारे रेफरेंस इसके आते हैं। पहला रेफरेंस जो आता है वो हमें बहुत आसानी से मिलता है चरक के सूत्रस्थान अध्याय एक में, जो दीर्घ जीवनी अध्याय है, वो हमें ये बतलाता है कि काल, बुद्धि और इंद्रिय ये जब खराब हो जाती हैं तो हमारे दोष जो हैं वो विकृत होने लगते हैं। दोष जो हैं वो शरीर के दो दो भागों में विभाजित होते हैं, वात, पित्त और कफ, और रज और तम। ये भी चरक सूत्रस्थान अध्याय एक में बताया गया बड़ी आसानी से कि शरीर और मन के जो दोष हैं वो काल, बुद्धि और इंद्रिय इन तीनों कारणों से होते हैं, जिसमें बुद्धि जो सेगमेंट है जो वो आता है Prajnaparadha के रूप में। ये तो एक, एक इनिशियल चर्चा हुई और इनिशियल रूप में हमने ये समझा कि बुद्धि में धी, धृति और स्मृति जब खराब होगी तो वो Prajnaparadha क्रिएट करेगी और वो Prajnaparadha हमारे शरीर और मन के दोषों को खराब करते हुए एक डिजीज का नाम ले लेगा। यहां तक तो हमें समझ में आता है बड़ी आसानी से चरक सूत्रस्थान अध्याय एक देखते हुए ही। जब हम चरक सूत्रस्थान अध्याय सात में जाते हैं, नावेगान धारणी अध्याय में, तो वहां हमें फिर से एक और रेफरेंस मिलता है जो हमें ये बार बार बताता है कि जिसमें हम जाते हैं चरक सूत्रस्थान अध्याय सात श्लोक नंबर इक्यावन एंड बावन जब हम देखते हैं तो हमें ये मिलता है कि भू, भूत यानी कि कीटाणु, भूत, विष, अग्नि, संप्रहार, इन सभी के कारण, इन सभी के कारण आ, हमें इन सभी के कारण जो क्रिएट होता है वो वो भी एक तरीके से वो एक तरीके से Prajnaparadha है। भूत, विष, वायु, अग्नि, संप्रहार आदि संभवाः, इस तरीके का रेफरेंस हमें प्राप्त होता है चरक सूत्रस्थान अध्याय सात में। ये हमें बार बार ये इंडिकेट करता है कि इन कारणों से जो भी चीजें होंगी वो Prajnaparadha क्रिएट कराएंगी। जो हमने चरक सूत्रस्थान अध्याय एक में देखा कि बुद्धि में धी, धृति और स्मृति जब भ्रंश हो जाएगी तो Prajnaparadha क्रिएट करेगी। अभी हम इसका वर्जन देखते हुए कैसे इसे प्रैक्टिस में लेना है इस पे हम एक एक करके ब्रिजिंग कर रहे हैं।
भूत विभक्ष, विष भक्षण, विष भक्षण तो हम डायरेक्टली नहीं करते हैं या फिर उसके संस्पर्श में नहीं आते हैं, लेकिन हम जब जब नॉन वेजिटेरियन डाइट लेते हैं या फिर किसी चीज़ को किल करते हैं जो उसमें इंटरनल विष होता है उसका भक्षण करते हैं। जो अननोन फैक्टर हैं भूत यानी बहुत सारे जो वायरसेस हैं उनके भी जब संपर्क में आते हैं तो वो भी एक तरीके का Prajnaparadha होता है। दूषित वायु, दूषित वायु का सेवन करने से यानी कि पोल्यूशन एरिया में जब भी जाते हैं या बहुत ज़्यादा जहां पर धुआं हो रहा हो उन एरियाज में भी रहते हैं तो ये भी एक Prajnaparadha का हेतु है, Prajnaparadha के रूप में है। अग्नि के जल जाने से जो बर्न के पेशेंट हैं वो भी Prajnaparadha से ग्रस्त हैं। चोट लग जाने से, ये हमने नहीं समझा था, संप्रहारा लिखा है, अगर चोट लग जाने से भी कोई व्यक्ति खराब हुआ है या फिर उसे प्रॉब्लम हुई है, उसकी धी धृति और स्मृति में लॉस आया है, वो सब भी चोट लगने के कारण भी हमारे एक Prajnaparadha का हेतु है। ये डायरेक्ट रेफरेंस है चरक सूत्र स्थान अध्याय सात का। ये इम्प्रैक्टिकल नहीं है, ये कंप्लीटली प्रैक्टिकल थॉट है कि ये जितने भी हेतु हैं ये हमें Prajnaparadha के रूप से ही सोचने चाहिए, जो कि हम नहीं सोचते हैं। हम ये सोचते हैं कि ये जितने भी हेतु मैंने आपको बताए ये सब के सब युक्ति विपाश्रय चिकित्सा सेगमेंट में जाएंगे, डेफिनेटली जाएंगे, लेकिन युक्ति विपाश्रय का युक्ति में कैसे यूज करना है और Prajnaparadha को कैसे यूटिलाइज करना है चिकित्सा के रूप में, यही आज हमें समझना है। अभी हमने देखा कि भूत, विष, वायु, अग्नि, संप्रहारा आदि संभवा, ये सब के कारण जो है ये Prajnaparadha है। इनके कारण से जो आगंतुक रोग होते हैं वो सब तो होते ही हैं, साथ ही साथ हमारी जो मनो की दशा है उसमें भी ईर्ष्या, शोक, भय, क्रोध, अभिमान। ईर्ष्या मतलब कि अगर हमें कोई जेलसी फैक्टर है वो भी अगर हमारे मन में है तो डेफिनेटली वो हमारे Prajnaparadha के रूप से हमारी बॉडी की जितनी भी physical as well as psychological disorder यानी कि साइकोसोमेटिक दोनों कंडीशन में एक हेतु के रूप में चलता रहता है। भय, अगर हमें किसी चीज का फियर फैक्टर है तो वो फियर फैक्टर भी किसी ना किसी रूप में हमें एक डिजीज का एलिमेंट बनता है, वो हेतु बनता है और वो हमें डिजीज आगे बढ़ाता है। जैसे अभी कई लोग डर के मारे भी कई डिजीजेस में पड़ जाते हैं जो कि साइको साइकोलॉजिकल डिजीज कहलाती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। साइकोलॉजिकल डिजीज हमारी बॉडी में भी कुछ सिम्टमोलॉजी क्रिएट करती है, जैसे कि अग्नि का नाश होना, अग्नि कम हो जाना, इंडाइजेशन क्रिएट होना। जब हम डरते हैं तो इंडाइजेशन क्रिएट होता है या फिर अतिसार क्रिएट होने लगता है। तो इस तरीके से अन्नव स्रोतस में भी या फिर हर स्रोतस में भी हमारे Prajnaparadha के कारण क्रिएट हुए लक्षण मिलते हैं। अर्थात जो हेतु है उसमें हमें जस्टिफाइड रूप से और अच्छे से समझना चाहिए कि ये Prajnaparadha के कारण क्रिएट हुआ है। डायरेक्ट रेफरेंस से हम बात कर रहे हैं, ग्रंथों में बार बार मेंशन हुआ लेकिन हमने उसे स्किप किया और इसे Prajnaparadha को हाईलाइट ना करते हुए सिर्फ शारीरिक हेतुओं को देखा। इसी कारण ट्रीटमेंट जो है वो कंप्लीट लेवल तक नहीं पहुंचता।
आगे अभिमान की अवस्था, कई बार हमें ऐसा लगता है कि वी आर द बेस्ट, ऐसी सिचुएशन है, हम जो कह रहे हैं वो सही है। बॉसिंग सेगमेंट वो भी एक Prajnaparadha, Prajnaparadha रूपी एक हेतु है जो हमें डिजीज में मिलता है और डिजीज इसके कारण बढ़ती है। द्वेष होना, द्वेष होना मतलब किसी भी चीज को पसंद ना आना, हर एक चीज में बुरा लगना, एक सैडिस्ट फीलिंग रहना, कोई भी चीज बताई जाए उसमें नेगेटिव चीजों को लेना, एक क्रिटिक एक्टिविटी क्रिएट करना, ये भी Prajnaparadha के मानसिक अवस्था का एक हेतु है। ये जो हेतु है वो हमारी कई डिजीजेस में कारण बनता है। कौन-कौन सी डिजीजेस में वो कारण करता है, बनता है, ये भी आज हम देखेंगे। उसमें हमें इजीली वैलिडेट करेंगे कि बहुत सारे सेगमेंट्स में ये डायरेक्टली एक हेतु बन के आया, जैसे गृहिणी में एक हेतु बन के ये आता है, कुष्ठ में एक हेतु बन के ये आता है। तो उसमें हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि इसमें Prajnaparadha की चिकित्सा भी करनी है। ये अशुभ कर्मों में आता है, ये इस तरीके की सोच जो है वो भी एक नेगेटिव सेगमेंट है, इनके ट्रीटमेंट कंडीशन है। मैं आपको बार-बार रेफरेंसेस के थ्रू ये आज बताऊंगा कि इतनी जगह रेफरेंसेस में ये आया है, हमें इसे ना भूलते हुए ट्रीटमेंट मॉडलिटीज में यूज करना चाहिए। This is a complete clinical thought जिसमें हमें ये मिलता है कि अगर आपको वायु के कारण, मतलब कि पोल्यूशन के कारण, कोई चोट लग जाने के कारण, कोई कीटाणु के कारण अगर आपको व्याधियां हो रही हैं तो ये डेफिनेटली Prajnaparadha के कारण है। अब ये Prajnaparadha एक्चुअली कहाँ क्या है और इसका डिटेल वर्जन कहाँ पर मिलेगा, ये हमारे दिमाग में हमेशा आता है और हम हमेशा इस बात को स्किप करते हैं कि Prajnaparadha का मतलब होता है धी धृति स्मृति का भ्रंश हो जाना, उनका अतियोग होना, मिथ्या योग होना या, अ, हीन योग होना। हम इसी सोच के साथ हर एक डिजीज को और ये से स्किप करते हुए कि Prajnaparadha कोई हेतु नहीं है डायरेक्टली, जबकि चरक ने बार-बार कहा कि ये Prajnaparadha एक बड़ा हेतु है। काल, बुद्धि और इंद्रियों के बिना कोई भी डिजीज नहीं हो सकती और हम Prajnaparadha को स्किप करते हुए ट्रीटमेंट मॉड्यूलिटी में सिर्फ इंद्रियों की चिकित्सा और काल की चिकित्सा करते हैं, जिसमें हम युक्ति व्यपाश्रय का यूज करते हैं। हम बाकी चिकित्साओं को भूल जाते हैं, जिसके कारण हमें कंप्लीट ट्रीटमेंट और कंप्लीट ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता। तो इसको पा, पाने के लिए जब हमने देखा तो चरक शारीर स्थान में हम गए और पहला अध्याय जहां पर यह बताया गया कि एक्चुअली चिकित्सा करनी किसकी है, कतिपय पुरुषीय। जब वहां हम पहुंचे चरक शारीर स्थान अध्याय एक में, तो हमें 102 नंबर श्लोक में यह बड़ा क्लियरली मेंशन हुआ कि एक्चुअली Prajnaparadha है क्या और कौन-कौन सी कंडीशन Prajnaparadha कहती हैं। जैसे हमने चरक सूत्र स्थान अध्याय सात में एक रेफरेंस निकाला तो वहां हमें प्राप्त हुआ कि Prajnaparadha क्या था, जिसके बाह्य और आभ्यंतर रूप से हमें प्राप्त हुआ। जो शारीरिक कारण थे वो भी हमें मिले, मानसिक कारण थे वो भी हमें मिले। अब उनको डिटेल में कैसे समझा जाए, तो आप जाइए चरक शारीर स्थान अध्याय एक श्लोक नंबर 102 में देखें तो आपको डिटेल में मिलेगा कि एक्चुअली Prajnaparadha क्या है।
धी धृति स्मृति विभ्रष्ट कर्म, सिर्फ धी धृति और स्मृति, धी मतलब कि धारण शक्ति, जिस चीज को हम रिटेन करते हैं, धृति मतलब राइट एंड रॉन्ग डिसीजन, जो कि आजकल सबसे ज्यादा गलत होता है, किसी के प्रति राइट है किसी के प्रति रॉन्ग है। अगर बे, बेमतलब में गलत तरीके से चीजें सोची जाती हैं तो धृति के रूप में, स्मृति रिकॉलिंग कैपेसिटी को ध्यान में रखते हुए भी बार बार वही सेम मिस्टेक्स करना, और विभ्रष्ट क्रम मतलब कि जानबूझ के गंदे कर्म में इन्वॉल्व होना, यानी कि किसी को दुखी करके या फिर किसी को किल करके अगर अपने काम में आप लेते हैं तो वो भी एक प्रकार का Prajnaparadha है, जो कि शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार की व्याधियों का एक बड़ा कारण हो सकता है। शारीरिक और मानसिक दोनों ही। Prajnaparadha सिर्फ और सिर्फ मानसिक विकार में नहीं आता, इसको आप अच्छे से समझें। शारीरिक विकारों के कारण भी Prajnaparadha है, इसको आप हमेशा दिमाग में रखें। It is not only psychological disorder, though it is psychosomatic disorder, जिसमें आपके शारीरिक सिचुएशन भी इन्वॉल्व होती हैं, शारीरिक लक्षण भी प्राप्त होते हैं। चरक शारीर स्थान अध्याय एक श्लोक नंबर 102 को हम देख रहे थे, जिसमें इन कुरुते अशुभम, आप अशुभ कार्य जो करते हैं, जिसकी लिस्ट बताई गई है चरक सूत्र स्थान अध्याय 30 में, जहां पर आपको बताया गया कि ये शुभ कारण, शुभ चीजें हैं, इनको आपको फॉलो करना चाहिए, इनको नहीं फॉलो करना चाहिए। त्रिएषणा अध्याय में आपको बार बार मेंशन किया कि धर्म, अर्थ और काम, इनमें जो चीजें इंडिकेटेड है सिर्फ इनको ही फॉलो करें। चरक अब चरक शारीर स्थान अध्याय एक में बड़े अच्छे से और इन डिटेल 103 नंबर श्लोक से लेके 108 नंबर श्लोक तक हम, जब हमने इसकी डिटेलिंग करी तो वे बड़ी प्रैक्टिकल चीजें हमें मिली। इन पेशेंट, ये पेशेंट हमारे सामने आते हैं, हम उनकी कभी ये वाली हिस्ट्री नहीं लेते या फिर हम एक फियर में रहते हैं। देखिए, Ayurveda एक ऐसा शास्त्र है जो कि सिर्फ शरीर की चिकित्सा नहीं करता, आपके मन की चिकित्सा और आपकी आत्मा की चिकित्सा कॉम्बिनेशन में करता है। सत्व आत्मा शरीरम चा, हमें कभी भी स्पिरिचुअल और साइकोलॉजिकल थॉट के बिना कोई भी ट्रीटमेंट कंप्लीट नहीं मानना चाहिए। अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो हम कंप्लीट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट नहीं फॉलो कर रहे हैं, हम Ayurveda का कंप्लीट फॉलो नहीं कर रहे हैं। जो लोग कहते हैं हम Ayurveda की कंप्लीट कंप्लीट चिकित्सा कर रहे हैं, प्योरली Ayurveda प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो लोग के लिए ये ला, ला, लगातार मैं संदेश देता हूँ और लगातार चरक का भी आह्वान है, वो लगातार कहते हैं कि सत्व, आत्मा और शरीर के बिना चिकित्सा ना करें। अगर आपने आत्मा और मन की चिकित्सा नहीं करी है तो कंप्लीट ट्रीटमेंट नहीं है। जिसमें ये कहा उदीर्णम गतिम, इस तरीके से श्लोक शुरू होता है 103, जहां पर बोला गया है उदीर्णम गतिम आमता उद्रीर्णम च निग्रह। बहुत क्लासिकली इसे समझाया गया है कि अगर जो वेग आपको शरीर से बाहर निकालने हैं, अगर आप उसे फोर्सफुली निकाल रहे हैं, जैसे फोर्सफुली छींकना, उसी तरीके से फोर्सफुली मूत्र वेग, मल वेग, अगर आपको कॉन्स्टिपेटेड सिचुएशन है और अगर आप एक्सेसिव प्रेशर लगा रहे हैं तो ये भी एक तरीके से Prajnaparadha है, आप गलत तरीके से कर रहे हैं, वो आपको डिजीज का दूसरा कारण देगा। इसी कारण से आपको अर्श क्रिएट होता है। मूत्र को बहुत ज्यादा वेग से करने से हेमेचूरिया क्रिएट होने लगता है, वो भी आपके एक दूसरी व्याधि का कारण बन जाता है। उसी तरीके से जब आपको मलमूत्र आ रहे हैं और आप उसे रोक रहे हैं तो अन्य अन्य व्याधियां क्रिएट होती हैं, जिसका डायरेक्ट रेफरेंस चरक सूत्र स्थान अध्याय सात में नावेगान धारणी में बताया गया है कि आपको इनके कारण ये डिजीज क्रिएट होने वाली है। सेवनम साहसा नाम, देखिए आपने जब राजयक्ष्मा पढ़ा तो आपको साहस के कारण कई डिजीजेस क्रिएट होने के लिए साहस उसका मूल हेतु मिला। यही Prajnaparadha का लिंकिंग है कि साहस कहां कहां पर डिजीज बनता है, तो एक राजयक्ष्मा में डायरेक्टली हेतु बनता है कि अत्यधिक साहस करने से आपको राजयक्ष्मा के लक्षण होते हैं। और एकादश जब कॉम्बिनेशन देखते हैं तो मल्टीपल गंभीर व्याधियां ये होती हैं, जैसे ज्वर हो जाना, अंशताप होना, पूरी बॉडी में वीकनेस आ जाना और एक्सेसिव लेवल पे इमेसिएटेड सिचुएशन क्रिएट अगर हो रही है तो वो साहस एक Prajnaparadha का सेगमेंट है जिसका डायरेक्ट वैलिडेशन चरक शारीर स्थान अध्याय एक देता है और ये कहता है कि साहस अगर आपने किया है तो डेफिनेटली आपको इन ये हेतु जो है वो इन लक्षणों को देगा और आपको राजयक्ष्मा Prajnaparadha के कारण क्रिएट हुआ है। नारी नाम चाती सेवनाथ, सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि आजकल मॉरलिटी जो है वो डाउन हो गई है, मल्टीपल फीमेल्स के साथ कनेक्शन है मेल्स के और वो उसमें अति सेवन करते हैं और इस इन इमोरलिटी के कारण भी कई डिजीजेस क्रिएट होती हैं, जैसे कि राजयक्ष्मा में भी इसका रेफरेंस आया है, कुष्ठ में भी इसका रेफरेंस आया है, योनि व्यापत में भी इसका रेफरेंस आया है। मल्टीपल जो व्याधियां चिकित्सा के रूप में दी हैं उनमें डायरेक्टली हमें रेफरेंस मिलता है कि अगर आपको ये उसकी हिस्ट्री है पेशेंट की तो आपको इन तीन चार डिजीजेज में से डेफिनेटली कुछ हो सकता है, क्योंकि ये Prajnaparadha रूपक हेतु जो उन डिजीजेज में मिलेगा। उसके बाद बोला है कर्म काल अति तापश्च, अगर आपका कर्म काल और अति ताप, अगर आप इन कंडीशन में मिथ्या रूप से काम कर रहे हैं, जैसे कि आपके जो कर्म है उनको छोड़ के आप दूसरी चीजों में इन्वॉल्व हैं, काल रूप से जब आपको ग्रीष्म ऋतु है तो आप शिशिर ऋतु की ऋतुचर्या फॉलो कर रहे हैं, हेमंत ऋतुचर्या में आप ग्रीष्म ऋतुचर्या फॉलो कर रहे हैं, इनके कारण भी आपको प्रज्ञा, इन Prajnaparadha के कारण भी आपको कई डिजीजेस होती हैं। और आप प्रत्येक जब हेतु देखते हैं हर डिजीज के, ज्वर से लेके योनि व्यापक तक जब आप जाते हैं चरक चिकित्सा में, तो आपको इनसे लिंक हेतु हर जगह मिलते हैं और हम उन्हें स्किप कर जाते हैं और हमें लगता है ये Prajnaparadha थोड़ी ना है, ये तो ऐसा लिखा हुआ है। लेकिन इसका जब हम ब्रिजिंग करते हैं तो हमें मिलता है कि ये एक्चुअली Prajnaparadha के कारण है और हमें इसमें Prajnaparadha की ट्रीटमेंट करने से बहुत सारे लाभ होंगे। मैं आपको आगे एग्जाम्पल्स के थ्रू डायरेक्टली बताऊंगा कि चरक ने बार बार इंडिकेट किया है आपको कि इसमें Prajnaparadha में ये चीजें करने से आपको इसमें रिजल्ट मिल जाएगा। इनडायरेक्ट वे में कई या फिर डायरेक्ट वे में आपको इंडिकेट किया गया है कि आप इसे ट्रीटमेंट मॉड्यूल में इस तरीके से यूज करें।
विनय चार लोपश्च पूज्यानाम च घर्षणम। आप लगातार अपने विनयता को भूल जाएं, अपने जिस तरीके से आपकी मॉरलिटी है उसको आप ख़त्म करें, अपने पूजनियों को बार बार आप बेइज्जत करें या फिर उनकी जो है रिस्पेक्ट ना करें, ये भी मानसिक रूप से आपके अभिमान को शो करता है, जो कि हमने देखा था चरक सूत्र स्थान अध्याय सात में, जो अभिमान है एक मानसिक रूप से आपका हेतु बन जाता है। आप सभी को एक कंडीशन क्रिएट होती है, या पेशेंट कई बार ऐसा होता है कि अभिमानी होने के कारण वो कई कई डिजीजेज में है, जैसे कि जो कि जो कि उसकी सोमैटिक कंडीशंस है, जैसे ग्रहणी हो गया उसे या अर्श हो गया है, तो अगर हम उसके हेतुओं में अभिमान ऐसा हेतु चेक करेंगे तो हमें पहले ये बताना पड़ेगा कि सर आपको you should cool down, आपको इन चीज़ों से मुक्त होना चाहिए। ये भी एक वैद्य का ही कर्म है। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि एक स्पिरिचुअल गुरु की तरह हम समझने लगते हैं कि हमें स्पिरिचुअल गुरु की तरह ऐसे पेशेंट को थोड़ी ना समझा सकते हैं। We should be very clear about this कि सिर्फ हमारा ही शास्त्र है जो हमें आत्मीयता से आत्मा की चिकित्सा और मन की चिकित्सा करने के लिए लगातार इंडिकेट करता है। जो हम नहीं करते, हम ये सिर्फ सोचते हैं कि शरीर की चिकित्सा हम करें जैसे कि बाकी डॉक्टर्स करते हैं। पेशेंट को भी अभी यही थॉट है कि ये चीज़ें क्यों बता रहे हैं डॉक्टर। हमें ये पेशेंट हमें अपनी रेगुलर प्रैक्टिस में लाना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि Prajnaparadha हमारे यहाँ हेतु जब बताया गया है तो उसकी चिकित्सा भी हमें करना है। इन थॉट प्रोसेस को भी उसे कम कम करने के लिए कहना है। पेशेंट को बार बार इन चीज़ों के रेफरेंस और वैलिडेशन से समझाना है कि अगर आपकी विनयता, आपकी लोलुपता, मतलब कि बहुत ज़्यादा लालची होना, बहुत ज़्यादा विनयता को लॉस करना या अपने जो सीनियर्स हैं उनकी डिसरिस्पेक्ट करना भी आपका बड़ा हेतु है। इन डिजीजेज में आपको मिल रहा है। जैसे कि आप अन्नवह स्रोतस की जितनी व्याधियां हैं या रसवह स्रोतस की व्याधियां हैं उनमें देखें तो आपको मिलेगा कि चिंता नाम अति चिंता या रसवह स्रोतस की व्याधियां बताएं, विदाउट एनी रीजन आप स्ट्रेस देके किसी को परेशान करना और खुद परेशान होना, ये भी एक हेतु है। और ये Prajnaparadha में हमें लिंक मिलता है और वैलिडेट होता है कि इनके कारण आपको रसवह स्रोतस और अन्नवह स्रोतस खराब हो रहे हैं। और उनके ट्रीटमेंट मॉड्यूल में हम बड़े आसान आसान चिकित्सा उपक्रम है कि आप दीपन करें, लेकिन Prajnaparadha को की चिकित्सा निवारण ना सोचे सोचे बिना अगर आप चाहेंगे कि वो कंप्लीट रिजल्ट मिलेंगे तो नहीं मिलेंगे। आपको ये Prajnaparadha सोचना चाहिए और उसे ट्रीट करना चाहिए। ज्ञाता नाम स्वमेर अर्था नाम अहिता नाम निवेशनम, ये ऐसे बहुत सारी चीजें बताई हैं कि अपने उग्र उन्मादक चीजों का सेवन करना, जैसे कि बहुत ज्यादा कई लोग अल्कोहल का इंटेक करते हैं और कभी भी किसी टाइम पे घूमने लगना। अभी भारतवर्ष में लॉकडाउन बताया गया है, लोग अगर लगातार घूम रहे हैं, ये भी एक तरीके का Prajnaparadha है। ये आपकी मेंटल डिसेबिलिटी क्रिएट का एक बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि आपको जो चीज़ें मना करी जा रही हैं आप लगातार उसको फॉलो कर रहे हैं, जो रूल्स बताए गए हैं उन रूल्स को लगातार ब्रेक डाउन करना, ये भी एक Prajnaparadha है। और ये रेफरेंस है, क्लियरली रेफरेंस है चरक संहिता का।
दूसरा, हमारे जो सदाचार बताए गए हैं इंद्रिय चरक सूत्र स्थान अध्याय आठ में, इंद्रिय उपक्रमणीय अध्याय में, उस सदवृत्त का ना पालन करके हम उसमें उसके विपरीत चीज़ों का पालन करें। मतलब अगर हमें कहा गया है हमें डिसिप्लिन में रहना है तो हम इनडिसिप्लिन रहेंगे, हमें कहा गया है इतने बजे सुबह उठना है तो हम जानबूझ के लेट सोएंगे। ये सारी चीज़ों को अगर आप लगातार अपने मन से और इंटेंशनली कर रहे हैं तो Prajnaparadha आपके यहाँ डेफिनेटली एक हेतुओं में मिलेगा। और इन हेतुओं के कारण आपको सोमैटिक डिसऑर्डर यानी कि ज्वर से लेके योनि व्यापत के बहुत सारी डिजीजेस आपकी बॉडी में हो सकती हैं और उनका ट्रीटमेंट सीधा सीधा निदान परिवर्जन है। अगर आप Prajnaparadha की चीज़ों को लाइफस्टाइल चेंजेस नहीं करते हैं, अपनी साइकोलॉजिकल क्लीनिंग नहीं करते हैं, अपने स्पिरिचुअल क्लीनिंग नहीं करते हैं, तो आपको वो डिजीज़ कहीं ना कहीं लगातार चलती रहेगी और आपको वो सोमैटिक लॉस हमेशा रहेगा। This is a clinical importance of Prajnaparadha which we are seeing. दूसरा बहुत ज़्यादा बोला गया कि मोह में रहना, ईर्ष्या, मान, भय, क्रोध, लोभ, मोह, मद, भ्रमा, इसके बारे में चरक शारीर स्थान में बार बार इंडिकेशन आया है। ईर्ष्या, अभिमान, भय, क्रोध, लोभ, मोह। ईर्ष्या, किसी भी तरीके की जेलसी, अभिमान, जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाना और किसी को कुछ नहीं समझना, ये सेगमेंट। क्रोध, एक्सेसिव गुस्सा होना, किसी भी कारण से एक्सेसिव अगर पेशेंट गुस्सा हो रहा है तब भी उसमें देखा गया, तो अगर आप साइको सोमैटिक वे में देखें तो उसमें पित्त की दृष्टि में भी क्रोध के लिए वर्णन आया है। तो जितने भी पित्तज विकार हैं उन सब में प्रज्ञापराधजन्य जो क्रोध है वो एक हेतु बनता है। वहां आप चिकित्सा तो पित्त की विरेचन के रूप में करते हैं या शीतल औषधियों के रूप में करते हैं, लेकिन जब तक आप उस पेशेंट को क्रोध कम करने के लिए नहीं कहेंगे उसके हेतु लगातार चलते रहेंगे और उसकी पित्त दुष्टि होगी। एक एग्जाम्पल देता हूँ छोटा सा। अम्ल पित्त के पेशेंट आपके सामने आते हैं, आप उसकी क्रोध की हिस्ट्री कभी नहीं पूछते। क्रोध अगर बहुत ज्यादा है उसमें, अभिमान अगर बहुत ज्यादा है उसमें, जो शौर्यता पित्त का सामान्य रूप से लक्षण है, अगर उसमें ये कमी नहीं आती है तो आपकी दी गई शीतल औषधियां और विरेचन आपको कंप्लीट रिजल्ट नहीं देते। बार बार उस पेशेंट को होता है और आपको अपयश प्राप्त होता है। कारण क्या है कि आपने Ayurveda तो फॉलो किया लेकिन कंप्लीटली Prajnaparadha जो निदान था उसका उसका परिवर्जन नहीं किया। अगर आप उसे समझाते कि आपकी जो क्रोध अवस्था है उसे भी आपको कम करना है क्योंकि ये बहुत डायरेक्टली एक हेतु है। अगर आपकी इरिटेबिलिटी इसका कारण है तो आप उसे कम करें। अगर आप बहुत ज़्यादा ओवर करियर ओरिएंटेड हैं या फिर बहुत पैशनेट हैं, उन चीज़ों को कम करें, एक नॉर्मल लाइफ जिएं, तो भी तब आपकी ये एसिडिक सिचुएशन और अम्लपित्त अवस्था ठीक होगी। ये ना होने के कारण हम बार बार उस पेशेंट को विरेचन प्लेस करते हैं, शीतल औषधियाँ देते हैं और वो कंप्लीटली हील नहीं होता। Why it is so? Because we are leaving Prajnaparadha as हेतु, हम उसे छोड़ देते हैं और उसे एक काउंसलिंग वाला जो सेगमेंट है वो कभी नहीं देते, जो कि स्पेसिफिकली Ayurveda में मेंशन है और बीइंग Ayurveda वैद्य we must give it.
आगे बताया गया तज्जम च कार्मम, जो चीज़ें मना करी गई हैं, जैसे कि जिन चीज़ों को हमारी लिस्ट में खाने के लिए नहीं बताया गया। सपोज किसी व्यक्ति जिसे भी, जिसे कि वात का प्रकोप नहीं है और वो नॉनवेज का बहुत ज़्यादा, मांसरस का बहुत ज़्यादा सेवन करता है, तो ये त्याज्य है, उसे नहीं लेना है, उसके लिए इंडिकेटेड नहीं है, ना उसे ना उसे समझाया गया है, ना उसे किसी वैद्य परामर्श में लिया गया है, लेकिन लोग बहुत ज़्यादा गुरु आहार ले रहे हैं, वो त्याज्य है लेकिन आप ले रहे हैं, तो वो भी एक तरीके का Prajnaparadha है, वो आपकी विभ्रंशता है माइंड की, जिसके कारण आप ले रहे हैं, या लोलुपता है, आप किसी लालच के कारण ले रहे हैं, या फिर आपकी जीवा लोलुपता है जो इंद्रियों की लोलुपता कहलाती है, उनके कारण आप इन चीज़ों को ले रहे हैं। इन चीज़ों के कारण भी आपको डिजीज़ में आप लैंड अप होते हैं और वो डिजीज़ आपको कभी नहीं छोड़ती, लगातार आपके पीछे लगती हैं। और हम किसी लिए कंप्लीटली हील नहीं हो पाते क्योंकि Prajnaparadha की सिचुएशन को हम साइडलाइन करते हैं और उस पेशेंट को कभी नहीं समझाते कि इन Prajnaparadha, इन सिचुएशन के कारण आपको ये क्रिएट हो रहा है। ये काउंसलिंग वाला जो सेगमेंट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको भूलने के कारण, हम Prajnaparadha को साइडलाइन करने के कारण हम बहुत सारी डिजीजेज में हम कंप्लीटली हीलिंग नहीं पा पाते। यत क्लिष्टम क्लिष्टम यदि दे कर कर्मचा। आज के परिप्रेक्ष्य में अगर आप देखें तो जो कोविड नाइन्टीन है उसकी जो ओरिजिन है वो बहुत साल पहले चमगादड़ में मिली, फिर उसके बाद वो किसी और एनिमल में गई, उस एनिमल को लोगों ने खाया जो कि उसे नहीं खाना था, उसकी ओवरडोजिंग करी, हमने जो हमारे खाने की चीज़ें हैं उनमें ओवर पेस्टिसाइड का यूज़ किया। ये जो त्याज्य कर्म है ये सब हमारे लिए कैंसर के कारण, वायरसेस के कारण ये हो रहे हैं। ये सभी जो वायरस हम इंड्यूस कर रहे हैं या फिर हम जो कैंसर ग्रोथ इंड्यूस कर रहे हैं, ये Prajnaparadha जन्य है। अगर हम पेशेंट्स को या फिर जनता को ये समझाते हैं कि ये Prajnaparadha के ये इंडिकेशन है जो कि मैं आपको रेफरेंस के साथ बता रहा हूँ, इन रेफरेंसेस को लोगों तक पहुंचाकर अगर वैद्य इसमें एकजुट हों तो हमारी बहुत सारे प्रिकॉशंस और ट्रीटमेंट मॉड्यूल आ जाएं, जिसमें निदान परिवर्जन एक बहुत बड़ा सेगमेंट होता है। हमें उनमें Prajnaparadha को समझाना है और लोगों को ये क्लियर करना है कि अगर आप ये सारी एक्टिविटी रोकते हैं तो आपको बहुत सारे लाभ होंगे। अब हम जाते हैं तीसरा सेगमेंट, जो हमने दो रेफरेंस तो आपको मैंने बताए कि एक चरक सूत्रस्थान अध्याय सात में डायरेक्टली रेफरेंस आता है कि Prajnaparadha क्या क्या है, और दूसरा रेफरेंस आता है चरक शारीर स्थान अध्याय एक में एक सौ तीन से लेके एक सौ आठ श्लोक नंबर तक, जो हमें बताता है कि Prajnaparadha ये ये चीजें हैं। अब उसके बाद क्या समझना है, Prajnaparadha जो है वो आया किस तरीके से और ट्रीटमेंट मॉड्यूल में उसका क्या लाभ लेना है, ट्रीटमेंट में कैसे लाभ लें। तो हम जब देखते हैं चरक का ज्वर अध्याय, चरक चिकित्सा अध्याय तीन, तो वहां पर भी हमें डायरेक्ट रेफरेंस आता है कि कई चीजें तो बताई गई हैं कि आप लंघन करें, लंघन, लंघनम कालो यवागु तिक्त को रसा, इसका सेवन करते हुए आप जो सोमैटिक रूप से यानी कि ज्वर जो क्रिएट हुआ है उसकी चिकित्सा करें। लेकिन जब आप ज्वर के हेतुओं में जाते हैं तो आपको मिलता है चिंता और चिंतन। ये एक कारण था जो हमने देखा, Prajnaparadha में भी एक कारण था। गुरु शीतम अति स्निग्धम अति मात्रम समशनाथ रसवाहनी दूष्यंती चिंतनाम अति चिंतया। ये रसवा स्रोतस दृष्टि है और रसवा स्रोतस दृष्टि का एक लक्षण है ज्वर। अब इन हेतुओं में हमने जब देखा तो आपको जो चीजें गुरु बोली गई हैं, जो आप बहुत ज्यादा हैवी डाइट लेते हैं, जो आपके लिए त्याज्य बोला है, लेकिन अगर आप ले रहे हैं तो वो भी एक तरीके से Prajnaparadha आप फॉलो कर रहे हैं। गुरु शीतम अति स्निग्धम, बहुत ज्यादा हैवी डीप फ्राई चीजें जो आपको मना करी गई हैं वो आप ले रहे हैं, जीवा लोलुपता के कारण ले रहे हैं तो भी एक प्रॉब्लम है। एक्सेसिव चिंता, विदाउट एनी रीजन अगर आप चिंता करते हैं, कोई भी थॉट प्रोसेस आपको क्रिएट होता है, आप उसमें स्ट्रेस लेने लग जाते हैं। चिंतन करना यानी कि कोई लॉजिकल थॉट्स में भी अगर आप सोचते हैं, अगर आप ओवर पैशनेट हैं, ओवर करियर, करियर ओरिएंटेड हैं, लगातार एक ही चीज़ के पीछे लगे रहते हैं और कोई चीज़ों को बैलेंस नहीं करते, अपने सीनियर्स अपने बड़ों को रिस्पेक्ट ना देते हुए अब एक अभिमान के रूप में, जैसे कि आप देखें कई स्टूडेंट बहुत अच्छा करते हैं तो उनके घर वाले बोलते हैं ही is the best, बाकी दूसरा वाला तो ऐसे ही है। तो दूसरे जो जितना फर्स्ट वाला व्यक्ति है उसे जब फीवर आता है तो ये जो पीछे एक सेगमेंट है ये भी उसके साथ में चलता है। आपको उसकी साइकोलॉजिकल काउंसलिंग भी डेफिनेटली करना चाहिए और ये ज़रूर क्लब करके देखना चाहिए कि कहीं उसकी कोई हिस्ट्री में ये सारे सेगमेंट तो नहीं है। हम हमेशा लॉजिकल और सिंपल सेगमेंट्स तो ज़रूर देखते हैं, लेकिन साइकोलॉजिकल सेगमेंट्स और Prajnaparadha जन्य हेतुओं को हमेशा साइडलाइन करते हैं। बार बार इंडिकेट किया गया है कि काल और बुद्ध असात्म इंद्रियार्थ के साथ साथ आपको Prajnaparadha भी हेतुओं के रूप में देखना चाहिए, उनके कारण भी क्रिएट होता है। ज्वर की जब चिकित्सा हम देख रहे थे तो हम जब एंड एंड चिकित्सा में पहुंचे तो श्लोक नंबर 308 में, 308, 309, 310, 311 में आपको लगातार ये रेफरेंस मिलता है कि आपको मनोविकार में आने वाले धूपन का प्रयोग करें, विष्णु सहस्त्र नाम का सेवन करें, उससे आपके विकार ठीक हो जाते हैं। ये कोई द्रव्यभूत चिकित्सा तो नहीं है, ये अद्रव्यभूत चिकित्सा है। और विष्णु सहस्त्र नाम का प्रयोग करना जो चरक ने डायरेक्टली रेफरेंस के रूप में दिया है, चरक चिकित्सा अध्याय 3 श्लोक नंबर 308 से लेके 312 तक अगर आप रेफरेंस में देखेंगे तो आपको मल्टीपल जोन्स पे विदाउट एनी मेडिसिनल ट्रीटमेंट आपको लगातार बोला गया है कि आप विष्णु सहस्त्र नाम का uh, उपयोग करके, मेंटल काउंसलिंग करके, धैर्य बढ़ा के ज्वर की अवस्था से बाहर आ सकते हैं, स्पेसिफिकली विषम ज्वर से। जो ज्वर आपके धातुगत हो चुके हैं उनकी भी ट्रीटमेंट अगर सिंपल इस तरीके से बताई गई है तो we should never ignore it. जो कि हम इग्नोर करते हैं, हमें लगता है ये तो कैसी बात है, इसकी क्या ज़रूरत है। आप पेशेंट को प्रे करने बोलें, अपने गॉड पे बिलीव करने बोलें, ये भी एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है ट्रीटमेंट का जिसे हम सभी वैद्य इग्नोर करते हैं और हमें लगता है ये तो स्पिरिचुअल है, ये तो उसके गुरुजी को बताना चाहिए, उसके धार्मिक गुरु को बताना चाहिए, लेकिन ये भी Ayurveda में लिखा हुआ है और वो एक हमारा इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, we should never miss it.
सेकेंडली, रक्त पित्त की चिकित्सा में भी ऐसे ही वर्णन आए हैं। चरक एक सौ, चरक चिकित्सा अध्याय चार श्लोक नंबर एक सौ सात से एक सौ नौ में, एक सौ सात से एक सौ नौ में लगातार उन्होंने बोला गया है कि आपको मणि का स्पर्श करना है, आपको ठंडे स्थान पर रहना है, आपको अपने माइंड में, माइंड को रिलैक्स करना है, जिससे पित्त दुष्ट ना हो। जिससे अगर पित्त दुष्ट नहीं होगा तो रक्त को दूषित नहीं करेगा और आगे रक्त पित्त नहीं बढ़ेगा। आपको अपने आप को रिलैक्स करना, ठंडी चीज़ों को छूना, ठंडे पानी से अपने हाथ मुंह को धोना, ये भी पित्त शामक चिकित्सा है जो कि अद्रव्य रूप से है। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट डीड्स हैं जो आपके Prajnaparadha जन्य जो पित्त का प्रकोप हुआ था उसको, उसको कम करती है और उसे ट्रीटमेंट मॉड्यूल में हेल्प करती है। This is the second reference जो मैंने आपको समझाया। कुष्ठ में तो लगातार ही उसके हेतुओं में बताया गया है कि अगर आप ऐसे पाप कर्म करते हैं तो डेफिनेटली आपको कुष्ठ होगा। पेशेंट को लगातार जो स्किन डिसऑर्डर के पेशेंट आपके सामने आते हैं, चाहे वो छोटे डिसऑर्डर हो चाहे बड़े, उनकी मेंटल अवस्था जरूर देखिए। क्या वो ईर्ष्या, द्वेष, भय, क्रोध, इन सारी चीजों से तो नहीं है। आप ये बोलेंगे ये तो इससे तो सभी लोग होते हैं, लेकिन जो कुष्ठ के स्पेसिफिक पेशेंट हैं, अगर उनकी हिस्ट्री में लगातार ऐसा आता है कि वो अपने एल्डर्स या उनको नहीं सपोर्ट करते, तो आपको उस पेशेंट को ये काउंसिल करके समझाना चाहिए कि ये भी आपका एक डायरेक्ट इटियोलॉजिकल फैक्टर है, उनके कारण आपको ये डिजीज हो रही है। कई बार पिंपल्स के पेशेंट आते हैं, हम उनसे पूछते हैं आप क्या है, तो ओवर स्ट्रेस्ड आउट रहते हैं। कई बार हम उनसे उनकी वेजिटेरियन या नॉन वेजिटेरियन हिस्ट्री पूछते हैं तो बोलते हैं हम सब कुछ भी खाते हैं, हम किसी से बात नहीं मानते, हम बिंदास रहते हैं, हमें किसी से कोई मतलब नहीं रहता। इन सब कारणों के कारण जो Prajnaparadha वो क्रिएट करते हैं वो भी उनके पिंपल्स और स्किन डिसऑर्डर में होता है। सिंपल सिंपल एग्जाम्पल है। कुष्ठ के छोटे या बड़े कुष्ठ में अगर Prajnaparadha आपका हेतु है, अगर आप दूसरी चीजों को इग्नोर करते हैं, आपकी साइकोलॉजिकल थॉट खराब है, तो भी अगर, अगर आप बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड एरिया में भी रहते हैं तो भी एक Prajnaparadha का एक, एक कारण है। आपको उसे उस निदान को परिवर्जन करना चाहिए, उसको समझाना चाहिए कि ये प्रिकॉशन आपको लेने हैं, उसके लॉजिक्स आपको उन्हें देना चाहिए कि ये Prajnaparadha के रूप में है। ये हम नहीं देते कभी किसी पेशेंट को, इसीलिए Prajnaparadha इग्नोर्ड मोड में रहता है और उसके कारण वो डिजीज कंटिन्यूसली परसिस्ट करती है और पेशेंट कभी भी कंप्लीटली फील, फ्री फील नहीं करता। राजयक्ष्मा में जैसे साहसिक रूप से आपको बताया गया है, मल्टीपल रेफरेंसेस हैं उसके। राजयक्ष्मा के जो चारों बड़े हेतु हैं वो Prajnaparadha के अंडर कहीं ना कहीं आते हैं और वो लक्षणों को आप देख सकते हैं कि पूरी धातुओं में क्षयता आती है, पूरी बॉडी डिटोरिएट करती है। अगर इस डिटोरिएशन का साइकोसोमैटिक ट्रीटमेंट किया जाए, उसे काउंसिल करके समझाया जाए कि ये जो हेतु आपने सेवन करें उनमें ये भी प्रॉब्लम है और उसके निदान परिवर्जन को किया जाए तो आपको जल्दी से जल्दी रिजल्ट मिलते हैं। तो राजयक्ष्मा की सिचुएशन में भी इसका रेफरेंस आया है कि Prajnaparadha कैसे होता है। उन्माद और अपस्मार तो डायरेक्टली इसके रेफरेंस हैं कि मनोदुष्टि क्रिएट होती है, Prajnaparadha और बुद्धि में धी, धृति और स्मृति इन तीनों का लॉस होता है, धारण करने की कैपेसिटी कम हो जाती है, स्मृति भ्रंश होती है अपस्मार में स्पेसिफिकली, धृति लॉस होती है उन्माद में, राइट एंड रॉन्ग का डिसीजन नहीं पता होता।
इनके जो डायरेक्टली चिकित्सा स्वरूप आए हैं महाकल्याणक और कल्याणक घृत, वो बार बार आपको इंडिकेट करते हैं कि इसमें आपको इन चीज़ों के कारण आपकी मनोदशा ठीक होती है। मनोदशा का एक बहुत बड़ा सेगमेंट Prajnaparadha है। अगर उस पेशेंट की लाइफस्टाइल आप चेंज करते हैं या ट्रीटमेंट मॉड्यूल करते हैं तो डेली उसे काउंसिल करिए, और अगर Prajnaparadha के कोई हेतु उससे मैच करते हैं तो उन्हें लगातार उसे समझाइए। कई बार एक पेशेंट ऐसे होते हैं कि अचानक से वो उनमें पागलपन की कंडीशन क्रिएट हो गई, उन्मादी अवस्था क्रिएट हो गई, कोई भी रीज़न नहीं था, बाद में पता चला कि सिर्फ वो पॉल्यूटेड एरिया में रहने के कारण उसकी साइकोलॉजिकल थॉट चेंज हो गई और वो होने लगा। यहाँ पर लिखा है कि वायु के भी अगर दुष्प्रभाव हैं उनके कारण भी आपको क्रिएट होगा, भूत के कारण भी, मतलब कि कीटाणुओं के कारण भी, किसी भी कारण से अनहाइजीनिक सिचुएशन है, अगर डेली वो अनहाइजीनिक सिचुएशन में रह रहा है और वो उन्मादी अगर हुआ है तो उसकी जो मूल चिकित्सा करने के साथ साथ आप उसके हाइजीन और इन चीज़ों के बारे में भी छोटे छोटी जो do and don'ts की लिस्ट है उसको भी अच्छे से समझाएं। ये भी हमारा ही कर्तव्य है, एक वैद्य का कर्तव्य है कि Prajnaparadha के कारण जो डिजीज क्रिएट हो रही हैं उनको Prajnaparadha नामक निदान का परिवर्जन करते हुए ही ट्रीट करें। इसके बाद रेफरेंस आता है शवतु चिकित्सा में गुड़ अदरक का यूज करने के लिए मनो अवस्था में भी कहा है। जब हम चिकित्सा पढ़ रहे थे शवतु की तो वहां मिला कि गुड़ अदरक का यूज जब आप कर रहे हैं तो वहां पर भी मनोदृष्टि खराब होती है और उनमें मनोदृष्टि को चिकित्सा करने में गुड़ अदरक का इस्तेमाल करें। तो चिकित्सा जब है Prajnaparadha की कंडीशन में तो गुड़ अदरक सामान्य रूप से चिकित्सा में आता है। मनो कल्याणक घृत, महाकल्याणक, महापैशाचिक, पैशाचिक घृत, ये भी उसकी चिकित्सा में आते हैं। आप इन आ, मतलब विदाउट एनी थिंग अगर आप इनको डायरेक्टली प्रत्यात्म रूप में हर कंडीशन में देंगे तब भी Prajnaparadha से आप बाहर आ सकेंगे। ये चिकित्सा के स्वरूप में हुआ, लेकिन चिकित्सा से ज़्यादा उसकी काउंसलिंग इंपॉर्टेंट है और वो काउंसलिंग सेगमेंट हर एक वैद्य को सोचना चाहिए, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होगा। उदर की चिकित्सा में बहुत अच्छे से रेफरेंस में आया है उसके हेतुओं में कि पाप कर्म करने के कारण उदर क्रिएट होता है। उदर जो कि एक अवरोधात्मक संप्राप्ति है जिसमें स्वेद व स्रोतस ब्लॉक होता है, रसव स्रोतस ब्लॉक होते हैं। हम कभी भी नहीं सोच सकते कि जो पेशेंट हमारे पास एसाइटिस की कंडीशन में आया है या फिर उदर में पानी भरने के कारण आया है उसका हेतु पाप भी हो सकता है, लेकिन चरक ने इसका डायरेक्ट रेफरेंस दिया है। अगर वो पेशेंट लगातार Prajnaparadha जन्य नेगेटिव चीज़ों का इंटेक कर रहा है इंटेंशनली, जो कि उसे मना की गई है, जहां मना करा गया है घूमने के लिए, जितना पानी पीने के लिए मना किया गया है, जो नॉर्मल लाइफस्टाइल है, जो नॉर्मल दिनचर्या है, उसको पालन ना करते हुए वो एक्सेसिवली उसको डिसोरिएंट करता है, जो हम कहते हैं कि नेगेटिव लाइफस्टाइल क्रिएट करता है, उसके कारण उसे उदर अगर क्रिएट हुआ है तो वो भी उसमें भी एक Prajnaparadha हेतु है। तो हमें पहले उसकी लाइफस्टाइल मैनेज करनी पड़ती है और उस लाइफस्टाइल मैनेज करने का मतलब ही Prajnaparadha रूपी निदान परिवर्जन करना है। अगर आप लाइफस्टाइल मैनेज कर रहे हैं उस पेशेंट की, उसकी डाइटरी प्लान बना रहे हैं, उसे एक डिसिप्लिन क्रिएट कर रहे हैं, इसका मतलब है आप उसे Prajnaparadha से दूर कर रहे हैं।
Prajnaparadha नामक जो हेतु है उसे दूर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए उसकी लाइफस्टाइल मैनेज करना इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ उसे कौन कौन सी नॉन वेजिटेरियन डाइट कैसे रिमूव करनी है, किस तरीके से उसे मद मद वाली जो अवस्थाएं हैं, अल्कोहलिज्म है, उससे दूर करना है। लाइफस्टाइल चेंजेस में उसे कब उठना है, कब सोना है, कब उसे मंत्रों का उच्चारण करना है, उसकी स्पिरिचुअल लाइफ कैसे करनी है, उसे कब प्रेयर करनी है, ये सब चीज़ों से जितने लोग दूर होते जा रहे हैं वही Prajnaparadha से अपने डिजीजेस क्रिएट करते हैं, अर्ली एजिंग में जाते हैं और मल्टीपल डिजीजेस में, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, ज्वर में, कुष्ठ में, राजयक्ष्मा में, प्रमेह में, उन्माद में, शवतु में, इन सब जगह आपको अगर देखने मिलेगा कि डायरेक्टली Prajnaparadha एक बड़ा हेतु मिलता है। ये जो हेतु है ये आपके हर एक डिजीजेस में, जैसे हमने चरक सूत्र स्थान अध्याय सात में देखा कि भूत और कीटाणुओं के कारण भी आपको डिजीज क्रिएट होती है, वो भी Prajnaparadha है। इसका मतलब है जितने भी वायरल कंडीशन अगर आपको क्रिएट हो रही है, that is because of the Prajnaparadha. We should always take care of this. अगर भय, क्रोध, ईर्ष्या, अशुभ कर्मों के कारण अगर आपको क्रिएट हो रही है, अगर आप सद्वृत्त का पालन नहीं कर रहे हैं, उनके कारण आपको जो डिजीज हो रही हैं, इनके डायरेक्ट रेफरेंस आपको हर डिजीज में मिल रहे हैं। अगर आपने उन्माद पढ़ा तब मिल रहे हैं, अपस्मार पढ़ा तब मिल रहे हैं, शवतु मिला पढ़ रहा है तब मिल रहे हैं, उदर के हेतुओं में मिल रहे हैं, ज्वर के हेतुओं में मिल रहे हैं, रक्त पित्त के हेतुओं में मिल रहे हैं। अर्श के हेतुओं में डायरेक्टली चरक चिकित्सा अध्याय चौदह श्लोक नंबर नौ में आप देखेंगे कि अर्श के हेतुओं में डायरेक्ट इंडिकेशन है कि अगर आपका क्रोध, भय, शोक इन पे कंट्रोल नहीं है तो डेफिनेटली आपको अर्श क्रिएट होता है। साइकोलॉजिकल एंड स्ट्रेस इंड्यूस जितनी भी डिजीजेज हैं वो सब के साथ में जो सोमेटिक डिजीजेज हैं जैसे कि अर्श है, ग्रहणी है, इन सब में भी आपको Prajnaparadha जन्य डिजीजेस के मतलब वो एक हेतु के रूप में आपको मिलेगा। आप बार बार लिंक करिए चरक शारीर स्थान अध्याय एक श्लोक नंबर 102 से 108, इसको मैचअप करिए, जितनी भी डिजीजेज हैं उनके साथ उस लिस्ट को मैच करिए कि हाँ इनमें अगर हेतु मिल रहा है तो वो Prajnaparadha जन्य है। ग्रहणी के हेतुओं में तो मल्टीपल टाइम्स अगर आपकी अग्नि दुष्ट हो रही है और वहां पर जो अजीर्ण की संप्राप्ति बताई है 42, 43, 44, 45 श्लोक नंबर में, वहां तो आपको डायरेक्ट रेफरेंस मिलता है कि अगर आपको आम क्रिएट हुआ है तो वो Prajnaparadha जन्य भी 30% के जो कंडीशंस हैं वो आपको Prajnaparadha जन्य मिलती हैं। आप लगातार जैसे स्ट्रेस में रहते हैं वो भी एक Prajnaparadha है, दूसरों के प्रति नेगेटिव सोचते हैं वो भी एक Prajnaparadha है, दूसरों को धोखा देके या फिर मित्रों को धोखा देकर आप अगर अपनी विजय प्राप्त करते हैं, या फिर आप बहुत प्रैक्टिकली देखें जो बिजनेस जो है उसमें राइवलरी होती है, दूसरे को धोखा दिया जाता है, अपना टेंडर क्रिएट किया जाता है, ये एक बोला जाता है ये बिजनेस है।
उसमें भी आप Prajnaparadha एक हेतु बनता है और पेशेंट को इंडाइजेशन होता है तो वो दूसरे डॉक्टर से पूछता है, सर मुझे पता नहीं, मैं तो लाइफस्टाइल मेरी प्रॉपर है तब भी मुझे इंडाइजेशन होता है, मैं खाना सही टाइम पे खाता हूँ, उठता सही टाइम पे हूँ, स्पिरिचुअल हूँ, तब भी आपको अगर जो ईर्ष्या एक सेगमेंट है वो आपका एक हेतु बनता है और आपको ये अन्नवह स्रोतस के लक्षण मिलते हैं, जो कि ग्रहणी में भी बताया है, अर्श में भी बताया है, अतिसार में भी बताया है। अतिसार में तो अवस्थाएं बताई हैं कि भय और क्रोध के कारण आपको क्रिएट होती हैं। तो इनसे आपको बार बार इंडिकेट किया जा रहा है चरक चिकित्सा में कि जितनी भी व्याधियां हैं, अगर आप उसमें Prajnaparadha नामक हेतु को अगर आप स्किप करते हैं तो आपका ट्रीटमेंट कहीं ना कहीं अनसक्सेसफुल जाएगा। तो आपको एक लिस्टिंग करनी है और जो कि मैंने आपको रेफरेंस बताया उनका यूज, यूज लेना है। जैसे कि चरक शारीर स्थान अध्याय एक को हम स्किप करते हैं जिसमें बार बार इंडिकेट किया गया है कि इसे यूज करें। उसी तरीके से जब हम चिकित्सा को डिवाइड करते हैं तो मल्टीपल रेफरेंसेस आते हैं। चरक शारीर, चरक विमान स्थान अध्याय छः, अध्याय आठ, जिसमें छः अध्याय में आपको वात, पित्त और कफ की चिकित्सा में भी कई बार आपको रमणीय चीजों का इस्तेमाल करने के लिए बोला है। जैसे पित्त की चिकित्सा में तो बार बार बोला गया है अद्रव्य रूप से आप ठंडे स्थानों पर रहें, जहां पर जल ज्यादा है वहां पर रहें, अपनी स्पिरिचुअलिटी को ठीक रखें। वात में भी बोला गया है कि आप बहुत ज्यादा चिंतन ना करें, रिलैक्स रहें, लो, लोगों का आदर करें। कफ की अवस्था में बोला गया है कि आप एक्टिव रहें, दूसरों की चीजों में इन्वॉल्व ना हो, नेगेटिविटी ना क्रिएट करें। ये जो पॉजिटिविटी वाला एनवायरनमेंट है ये सिर्फ और सिर्फ Ayurveda शास्त्र है जो हमें बार बार इंडिकेट करता है कि अगर Prajnaparadha नामक हेतु को आप दूर करेंगे तो आप डिजीज से फ्री रहेंगे। हर एक व्याधि के रेफरेंसेस देकर मैंने आपको समझाया कि आप Prajnaparadha को एक हेतु ना बनाएं, उस हेतु का वहीं पर ही परिवर्जन करें और उस पेशेंट को Prajnaparadha नामक कंडीशन समझा के उसको लॉजिकली इंप्लीमेंट करके इन चीजों से बाहर आए। रेफरेंसेस सबसे ज्यादा यूज करने के लिए जो आएंगे, चरक सूत्र स्थान अध्याय एक को यूज करें। चरक सूत्र स्थान अध्याय सात में 54 नंबर श्लोक को बहुत ज्यादा अच्छे से पढ़ें और समझें। अब त्रिएषणा अध्याय में बहुत अच्छे से इसकी चिकित्सा बताई गई है। वहां पर ये इसे कहा गया है कि आपको क्या करना चाहिए, धर्म, अर्थ और काम। इन this situation आपको ये समझना है। Prajnaparadha के जो काम, जो चिकित्सा है उसमें धर्म, अर्थ और काम, ये त्रिवर्ग बताए हैं त्रिएषणा अध्याय में। अगर आपने इन चीजों पर ध्यान नहीं दिया, धर्म का मतलब होता है डिसिप्लिन, अर्थ का मतलब होता है आपको कितना अर्थ या मनी कितने ची, अपनी चीजों के लिए इंपॉर्टेंट है और कितना रिक्वायर्ड है वो, और धर्म, अर्थ और मोक्ष को, मोक्ष प्राप्ति के लिए आपको क्या-क्या चीजें करनी चाहिए उसके बारे में रेफरेंस आया है चरक सूत्र स्थान अध्याय तीस में, जो आपके ट्रीटमेंट में आता है।
निदान परिवर्जन के अलावा अगर आप इसमें ट्रीटमेंट मॉड्यूल में जाएंगे तो आपको हितकारी लाइफ में जो चीज़ें दी गई हैं उसको मॉड्यूलेट करिए, उसकी लिस्टिंग करिए कि आपको क्या-क्या चीज़ें फॉलो करना चाहिए, आपको कब दान करना चाहिए, कब लोगों के प्रति ईर्ष्या को नहीं लेना चाहिए, कब उनमें जो मोह क्रिएट होता है आपको दूसरी चीज़ों की कि इतनी चीज़ें हैं आपके पास, उससे ज़्यादा चीज़ें, उससे ज़्यादा चीज़ों के साथ साथ में कई बार अभी ये सिचुएशन है कि अब्रह्मचर्य की सिचुएशन क्रिएट होती है, मल्टीपल जो अफेयर्स क्रिएट होते हैं उन चीज़ों के बारे में भी अपन ओपनली पेशेंट से बात करें। ये चीज़ें हम कभी स्किप करते हैं, इसी कारण इनकी पर्सनल सिचुएशन को ऐसा हमें लगता है कि ये एक एथिक्स नहीं है, हमें नहीं पूछना चाहिए। आपको इन डिटेल Prajnaparadha के कारण जो चीज़ें उसकी क्रिएट हो रही हैं और आपको ऐसा डाउट हो रहा है कि उनके कारण उसे हो रहा है, तो आप उस पेशेंट को डेफिनेटली एजुकेट करें और उसके ट्रीटमेंट मॉड्यूल में वो डालें, डू एंड डोंट्स की लिस्ट बना के उसे समझाएं, तभी आप कंप्लीट ट्रीटमेंट में पहुंच पाएंगे। क्योंकि अगर हम आत्मा और मन की चिकित्सा छोड़ते हुए ट्रीटमेंट करते हैं तो हम सिर्फ 33% ऑफ द ट्रीटमेंट ही कर पाते हैं, जिसमें भी देह व्यपाश्रय, सत्वावजय और युक्ति व्यपाश्रय तीन सेगमेंट हैं। हम युक्ति व्यपाश्रय में भी एक सेगमेंट यूज करते हैं जो कि 11% ऑफ द ट्रीटमेंट ही है, और टोटल 11% ऑफ द ट्रीटमेंट दे के अगर हम चाहते हैं कि पेशेंट पूरा ठीक हो तो वो पेशेंट पूरा ठीक नहीं होता। इसीलिए Prajnaparadha की लिस्टिंग करें और उसे ट्रीटमेंट मॉड्यूल में इस्तेमाल करें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं Prajnaparadha की प्रैक्टिकल थिंग्स को यूज करने के लिए आपको बार-बार कह रहा हूं कि Prajnaparadha नामक निदान परिवर्जन जो है उसको करें। Prajnaparadha एक निदान है तो इसका निदान का परिवर्जन ही होगा। जो इनके कारण डिजीजेज हैं उनके स्पेसिफिक ट्रीटमेंट मॉड्यूल बताए गए हैं। जैसे ज्वर है तो ज्वर में आपकी जो जनरल लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है ज्वर की, अगर आपको हेतु Prajnaparadha का मिलता है तो उसके लिए आपको एक सेगमेंट मैंने बताया कि आप विष्णु सहस्त्र योग करें, यानी कि प्रेयर करें और मनरमणीय चीजें करें, वो एक Prajnaparadha के लिए ट्रीटमेंट तो हुआ। साथ ही साथ ज्वर की जो मूल चिकित्सा है, जो शारीरिक चिकित्सा है, उसको तो आपको फॉलो करना ही है। उसी प्रकार से अगर उदर हुआ है और पापकर्म कृत है तो आपको उदर में भी सामान्य रूप से Prajnaparadha के विपरीत जो निदान परिवर्जन करना है, पहले तो आपको उसके पापक्रम की जो हिस्ट्री है उसके साथ साथ में उसकी प्रेयर्स को बढ़ाना है, उसकी सदाचार को बढ़ाना है, और उधर का मेन लाइन ऑफ ट्रीटमेंट आपको देना ही है, जिसमें स्वेदवर और रसव स्रोतस ब्लॉक है, वो आपको चिकित्सा मॉड्यूल फॉलो करना है। उसी तरीके से श्वतु में भी, श्वतु में आपने गुड़ अदरक का यूज देखा, गुड़ अदरक के साथ में जो पापक्रम, जो पापक्रम उसने करे हैं उसके विपरीत जाके उसे, उसे सदाचार फॉलो करने के लिए कहना है, लेकिन साथ साथ में श्वतु की मेन चिकित्सा तो देनी ही। उन्माद अपस्मार में भी हम यही करते हैं, मूल चिकित्सा जो है शोधन की और घृतपान की और धूपन की, वो तो हमें करना ही है, लेकिन इसको उसके साथ साथ इसमें हमें जो पापक्रम उसके क्रिएट हुए हैं उसके निदान परिवर्जन करना है। विक्रम सूद जी अभी पूछ रहे हैं कि वात रक्त में क्या, वात रक्त की जब संप्राप्ति है तो उसमें हमें मिलता है कि आहारी, विहारी, मानसिक ऐसे अलग अलग हेतु प्राप्त होते हैं।
जब मानसिक हेतु में हम देखते हैं तो वो हमारे Prajnaparadha से बहुत कुछ मैच करते हैं। जैसे वहां हम जाते हैं तो वायु वृद्धि ने रक्तेन आवृता पथि, उसके पहले वाला जब आप श्लोक देखते हैं उसकी संप्राप्ति में तो आपको मिलता है कि उष्ट पे चलना, यान पे चलना, ऐसे मल्टीपल हैं। उसी तरीके से उसके आहारज हेतु बताए गए हैं। लेकिन मानसिक हेतुओं में भी अगर आप बहुत ज़्यादा रक्त दुष्टि के कारक बनते हैं, वात में आप एक्सेसिवली वात और रक्त, वायु वृद्धि ने रक्तेन आवृता पथि, तो आपको मिलेगा कि वायु वृद्ध होना के क्या कारण है। तो आप जाएंगे चरक के वात व्याधि अध्याय में, तो वहां आपको मल्टीपल रेफरेंसेस मिलते हैं कि अत्याधिक सोचने से, अत्याधिक क्रोध करने से, अत्याधिक शोक करने से आपका वायु बढ़ता है, और ये बढ़ा हुआ वायु जब रक्त के रास्ते को रोकता है तभी आपको वात रक्त क्रिएट होता है। तो इस तरीके से इनडायरेक्टली आपको मिल जाएगा कि वात रक्त के जो हेतु हैं वो वायु वृद्ध होने के कारण आपको क्रिएट हुए हैं, और वहां पर आपको जो उसके हेतु हैं जो वायु वृद्धि के, उनको आपको रिमूव करके उस निदान परिवर्जन को करके यहाँ वात रक्त की मूल चिकित्सा जो बताई गई है रक्तमोक्षण, उसका इस्तेमाल करते हुए आप इसमें ठीक कर सकते हैं। सी, आप चिकित्सा में कंफ्यूज ना हो, because चिकित्सा जो है वो निदान परिवर्जन 50%, जो कि बार बार बताया, आप चरक सूत्र स्थान अध्याय एक देखें तो आपको मिलेगा कि निदान परिवर्जन और धातु की साम्यता दोनों मिला के कंप्लीट ट्रीटमेंट होता है। तो आप निदान परिवर्जन को अगर 50% ना लेंगे तो आपको सिर्फ 50% जो धातु साम्यता के लिए आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं वो तो आपका पॉजिटिव जाएगा, लेकिन निदान परिवर्जन में भी तीन जो निदान हैं, जिसमें कि परिणाम जो कि काल का एक सेगमेंट है, बुद्धि जो कि Prajnaparadha है, और तीसरा असात्म इंद्रिया संयोग। इनमें अगर आप असात्म इंद्रिया संयोग और परिणाम के रूप में तो आप युक्ति विपाशा चिकित्सा यूज कर लेते हैं जो कि आपकी धातु साम्यता में आ जाती है, लेकिन जो बुद्धि की दृष्टि यानी कि Prajnaparadha के कारण जो निदान क्रिएट हुआ है उसको जब हम स्किप करते हैं तो पेशेंट कंप्लीटली हील नहीं होता, ये हमें समझना चाहिए। हम लगातार ये सोच रहे हैं कि सिर्फ Prajnaparadha जन्य विकार है, ऐसा नहीं है। Prajnaparadha जन्य विकार भी जो है वो धातु की असाम्यता क्रिएट करते हैं, तो उसमें जो मूल चिकित्सा है वो तो हमें करनी ही है, साथ साथ में जो Prajnaparadha उसका हेतु बना है उसे रिमूव करना है। यही हमारा कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग एंड ट्रीटमेंट है। इसी तरीके से योनि व्यापद में भी आप जाएंगे तो आपको मिलेगा कि वातज योनि व्यापद वात के प्रकोप के कारण क्रिएट होता है, तो वात के मूल हेतुओं में जो Prajnaparadha जन्य क्रिएट है उनको आप रिमूव करें, साथ ही साथ जो योनि व्यापद में जो गामित्व है वहां की स्पेसिफिक लाइन ऑफ ट्रीटमेंट करें जो जिससे कि वहां की धातु साम्यता क्रिएट हो और वो कंप्लीट ट्रीटमेंट बने। Thank you so much for today. आगे कभी और भी बात करने का मौका मिलेगा तो डेफिनेटली। नमस्कार टू नेपाल और भारत से भी जो लोग हमारे साथ जुड़े हैं उन सभी को नमस्कार। सेफ रहें और Prajnaparadha नामक जो हेतु है उसको कम से कम करें, और जितना हम इस निदान का परिवर्जन करेंगे उतना ही हम सुखी लाइफस्टाइल जी पाएंगे, जो कि एक Ayurveda का मूल सिद्धांत भी है। धन्यवाद।